नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में 68 bpsc mains के लिए। आज जो अपना टॉपिक होगा वो है नीली अर्थव्यवस्था, Blue Economy. विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे। हालिया प्रश्न को आपने जरूर देखा होगा, तो उसी तरह से अपने आप को भी अपडेट करते रहना है। हिस्ट्री को छोड़ करके कोई भी प्रश्न ऐसा नहीं है कि आपको सिंपल तरीके से पूछेगा। जो हालिया दो तीन सालों में आप परिवर्तन देख रहे हैं, तो आगे भी आपको कुछ नया मास्टर स्ट्रोक देखने के लिए मिलेगा। तो उस हिसाब से अपने आप को तैयार करिए। हर एक टॉपिक को हमें कंप्लीट करना है, अच्छे से पढ़ते जाना है। वहाँ जो है ना, ये नहीं सोचने लग जाना है कि ये इंपॉर्टेंट है वो इंपॉर्टेंट है। जो भी सामने में इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है उसको कंप्लीट कर जाना है। तो इस तरीके से, इस हिसाब से आगे बढ़ना है, है ना। बाकी जो होगा देखा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Blue Economy कहता है कि मानव अपनी बढ़ती आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्राकृतिक संसाधनों का जिस तीव्र रफ्तार से दोहन कर रहा है, ऐसे में निकट भविष्य में संसाधनों की मात्रा अत्यंत सीमित हो जाएगी। जिस रेस से या जिस तीव्र गति से हम लोग संसाधन का यूज कर रहे हैं, आगे हमारे लिए ये लिमिटेड हो जाएगा। जिसके बाद मानव की आवश्यकताओं को पूरा करने में महासागर का असीमित संसाधनीय भंडार जो है ये हमारे काम आ सकता है। आ तो अभी भी रहा है, लेकिन ये भविष्य में और अधिक काम आ सकता है। कहता है कि वर्तमान विश्व में समस्त व्यापार का 80% जो व्यापार होता है ये हमारा समुद्री मार्ग से ही होता है, और यह जो है दिन प्रतिदिन जो है ये बढ़ता ही जा रहा है। बात करें अगर हिंद महासागर की, तो कहता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से यह तीसरा सबसे बड़ा महासागर है, जो लगभग सात करोड़ किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में ये फैला है। और इस महासागर में विभिन्न देश के जो विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र शामिल हैं। इस महासागर के तटीय क्षेत्र में आर्थिक विकास व सततता का मुद्दा बेहद चुनौतीपूर्ण है। क्यों? क्योंकि इसके तटवर्ती जो देश हैं वे अधिकांश देश जो हैं मुख्य रूप से विकासशील हैं। कहता है इन विकासशील देशों में दुनिया की एक तिहाई जो दुनिया का भाग है यह आबादी निवास करता है। हिंद महासागर का जो भी एरिया है, इसका जो कोस्टल वाला एरिया है, इस भाग में मुख्य रूप से डेवलपिंग कंट्री है और दुनिया की कुल आबादी का एक तिहाई भाग जो है इन देशों में निवास करती है। आगे कहता है इस बड़ी आबादी का, जिसकी बहुत बड़ी ज़रूरतों का हिस्सा इसी महासागर पर निर्भर करता है। फलस्वरूप इस महासागर का अत्यंत तीव्र गति से जो है ये दोहन हो रहा है।
भारत की अवस्थिति ऐसा है कि हिंद महासागर इसके लिए विशेष <coughs> भूसामरिक व आर्थिक महत्व रखता है भारत के लिए हिंद महासागर। इसलिए भारत इस क्षेत्र के संपूर्ण समुद्री व्यापार प्रबंधन पर भी जो है विशेष ध्यान दे रहा है। आगे कहता है नीली अर्थव्यवस्था की अवधारणा। नीली अर्थव्यवस्था में महासागर, इससे संबंधित जो जुड़ी नदियां होती हैं, जलाशय व तटवर्ती क्षेत्रों में संसाधन व परिसंपत्तियों का इस प्रकार विकास किए जाने से संबंधित जो वृहद गतिविधियां शामिल है, ये Blue Economy के अंतर्गत इसको रखा गया है। नीली अर्थव्यवस्था की अवधारणा छोटे द्वीपीय देशों, विकासशील देशों, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा व्यापक रूप से प्रयोग में वर्तमान में लाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि नीली अर्थव्यवस्था को स्थायी विकास लक्ष्यों की पूर्ति के लिए अभिन्न अंग माना गया है। बात करेंगे इस अर्थव्यवस्था पर क्या इस तरह से जोर दिया गया है, तो देखते हैं। कहता है हिंद महासागर तटीय देशों के साथ तटीय देशों के संघ, हिंद महासागर तटीय देशों का संघ आई ओ आर ए के अनुसार नीली अर्थव्यवस्था एक साथ कई लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायक है। ध्यान रखना है, एक साथ कई लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायक है, जिसमें कि खाद्य सुरक्षा, गरीबी उन्मूलन, जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करना, व्यापार व निवेश में वृद्धि, समुद्री नेटवर्क का विस्तार इत्यादि ऐसे महत्वपूर्ण क्षेत्र शामिल हैं। कहता है कि भारत की जनसंख्या अनुमानतः जो है 2050 तक 1.70 अरब हो जाएगा। ऐसे में नीली अर्थव्यवस्था रोजगार व खाद्य सुरक्षा की दृष्टि से बेहद अहम साबित होगा। देखिए इसी में से एक सवाल आपसे पूछ सकता है कि नीली अर्थव्यवस्था एक साथ कई लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायक है, फिर इसी में आपको ऐड कर सकता है कि भारत के लिए ये जो है किस प्रकार से महत्वपूर्ण है। लिखिए अब इस पर, तो इसी को लिखना है हम लोग को। बात करें नीली अर्थव्यवस्था व भारत की, तो कहता है भारत की नीली अर्थव्यवस्था Blue Economy जो है इसकी अवधारणा राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का ही भाग है, जिसमें न्यायिक समुद्री व्यापार क्षेत्र, तटवर्ती क्षेत्र के अधिकार व प्राकृतिक संसाधन क्षेत्र की व्यवस्थाएं जो है इसमें शामिल है। वर्तमान में भारतीय जीडीपी में Blue Economy का योगदान 4% है, जो कि आगे और अधिक बढ़ेगा, क्योंकि देखिए कोविड महामारी के बावजूद भी फरवरी 2021 से 22 के दौरान इस क्षेत्र में लगभग 7.2 अरब यूएस डॉलर का निर्यात हुआ। मछली पालन व खनिज उत्पादन भारत की नीली अर्थव्यवस्था के दो प्रमुख अंग हैं।
इसी में आगे कहता है कि भारत का तटवर्ती क्षेत्र पचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर लंबा है, जो मछली पकड़ने के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करता है। इसलिए भारत दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश है। भारत के नौ राज्य तटीय सीमा बनाते हैं, जहां 200 से अधिक छोटे-छोटे बंदरगाह हैं। वहीं 12 बड़े बंदरगाहों से वित्त वर्ष 2021 में 18 लाख टन से अधिक माल का जो है ये आवाजाही या इसको यहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया गया। बात करें समुद्री सुरक्षा नीति की, तो कहता है कि भारतीय समुद्री सुरक्षा नीति इतनी व्यापक है कि यह जो है पर्यावरण क्षरण, महासागरीय व्यापार सुरक्षा, जलवायु परिवर्तन, ऊर्जा सुरक्षा, ड्रग्स की तस्करी, समुद्री लुटेरे, इन सभी की समस्या से निपटने में हमारी जो राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा नीति है ये सक्षम है। आर्थिक दृष्टि से खनिज आज के दौर में अत्यंत महत्वपूर्ण हो गया है, जिसके खनन में चीन पहले से ही दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में जुटा हुआ है और बल्कि इस क्षेत्र में उसका प्रभाव जो है वो काफ़ी बढ़ गया है। हालांकि भारत भी इस क्षेत्र में पहले से ज़्यादा अब सक्रिय हो गया है, ताकि वह भी जो है प्राकृतिक संसाधनों को प्राप्त कर सके और बढ़ते चीन के प्रभाव को कम कर सके। हालांकि इस तरह से आप यूँ कह सकते हैं कि संसाधनों का अधिक जो दोहन हो रहा है, इस वजह से दोहन तो बढ़ गया है, तो इससे होने वाले दुष्प्रभावों को भी हमें ध्यान में रखना आवश्यक है। बात करेंगे भारतीय तट रक्षक की, तो कहता है प्रदूषण की बड़ी घटनाएं रोकने, मछली पकड़ने की अनाधिकृत गतिविधियों को रोकने तथा गैर परंपरागत सुरक्षा प्रदान करने में भारतीय तटरक्षक की बहुत बड़ी भूमिका है। भारतीय तटरक्षक हिंद महासागर क्षेत्र में कानून लागू करवाने के लिए तैनात बड़ी एजेंसियों में से एक है। भारत भौगोलिक दृष्टि से दो महत्वपूर्ण जलसंधि हारमूज एवं मलक्का के बीच स्थित है, जहां अधिकांश समुद्री जहाज इन्हीं जलसंधि से होकर के गुजरता है। ये जलसंधि एशिया, अफ्रीका व ऑस्ट्रेलिया के कई देशों से लगता है, जिससे इसका महत्व जो है और भी बढ़ जाता है। निष्कर्ष में कहता है कि नीली अर्थव्यवस्था के स्थायी लक्ष्यों की प्राप्ति में समुद्री परिवहन, समुद्री खनन, अनुसंधान व प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल में बहुत बड़ी भूमिका है। महासागर संसाधनों का खान है, लेकिन खान का सतत सुरक्षित व समावेशी दोहन किया जाना चाहिए ताकि नीली अर्थव्यवस्था की अवधारणा भी सफल हो और महासागर का नीलापन अर्थात शुद्धता भी बरकरार रहे। तो नीली अर्थव्यवस्था से संबंधित एक क्वेश्चन ऐसे में हम लोग जो वर्ड्स लिमिटेड होंगे अभी तो मालूम नहीं, लेकिन फिलहाल इतना लिख सकते हैं कि नीली अर्थव्यवस्था की अवधारणा कहाँ से आई, इसका क्या महत्व है, भारत इसके लिए क्या प्रयास कर रहा है, भारतीय जो समुद्री सुरक्षा नीति है वो क्या है, भारतीय तटरक्षक क्या है, किस तरह से इस कंडीशन के अनुकूल कार्य कर सकता है, भारत को इस तरीके से या इस जो है इसमें कितना भारत के द्वारा व्यापार किया गया, आगे इसकी क्या संभावनाएं हैं, ये सबको डील करते हुए हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के।